दोस्तों, सबके मन में एक सवाल रहता है, इनकम टैक्स रिटर्न यानी कि ITR मुझे भरनी है या नहीं भरनी। तो आज की इस वीडियो में मैं आपसे यही डिस्कस करने जा रहा हूं, तो इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिए। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं निपुण गौतम और आप देख रहे हैं LINK2NG चैनल। तो ITR किसे भरनी है किसे नहीं भरनी, उसको हम स्लैब रेट की हेल्प से समझ लेते हैं। तो फाइनेंशियल ईयर 2017 और 18 के लिए हम डिस्कस कर रहे हैं, यानी कि 1 अप्रैल 2017 से लेके 31 मार्च 2018 तक की रिटर्न, जो कि जिसकी ड्यू डेट है 31 जुलाई 2018, हर इंडिविजुअल को या किस इंडिविजुअल को वो भरनी है। तो स्लैब रेट अगर आपकी एज 60 से कम है तो कुछ इस तरीके के हैं कि इनकम 0 से लेके 2,50,000 तक है तो आपके लिए कोई टैक्स नहीं है, यानी कि आपको ITR नहीं भरनी। और अगर आपकी इनकम 2,50,000 से ज़्यादा और 5 लाख तक है तो आपको 5% के हिसाब से टैक्स देना है। और अगर आपकी इनकम 5 लाख से ज़्यादा और 10 लाख तक है तो आपको स्लैब रेट यानी कि 20% के हिसाब से टैक्स देना है। और अगर आपकी इनकम 10 लाख से ज़्यादा और अनलिमिटेड तक है तो आपको 30% के हिसाब से स्लैब रेट से टैक्स देना है। और इसमें गवर्नमेंट की एक 87 ए सेक्शन में एक रिबेट भी है कि अगर आपकी इनकम टोटल टैक्सेबल इनकम 3,50,000 से कम है तो आपके लिए दो दो हज़ार पाँच सौ रुपये यानी कि पच्चीस सौ रुपये का टैक्स रिलीफ है, यानी कि आपको टैक्स नहीं भरना है पच्चीस सौ रुपये तक का, लेकिन रिटर्न भरना आपके लिए जरूर मैंडेटरी है। तो ये था कुछ स्लैब रेट। अगर मैं आपको बता दूं आपकी एज 60 और उससे ज़्यादा है तो आप इस स्लैब रेट में 2.5 लाख को 3 लाख से रिप्लेस कर लीजिए। और अगर आपकी एज की एज 80 और 80 से ज़्यादा है तो आपके लिए फर्स्ट स्लैब एप्लीकेबल नहीं है, यानी कि आप सीधा 20% वाले स्लैब में आ जाएंगे। तो ये था कुछ स्लैब रेट के बारे में। अगर आप इन स्लैब रेट में पढ़ते हैं, यानी कि आपकी इनकम स्लैब के बीच में पड़ रही है तो आपको रिटर्न भरनी है, और नहीं है तो आपको रिटर्न नहीं भरनी। तो आपको अगर ये वीडियो नॉलेजेबल लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, और अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट बॉक्स में उसको पोस्ट कर दीजिए। और अगर आप फर्स्ट टाइम चैनल वॉच कर रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.